हाई गाईस आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही इफेक्टिव चीज लेके आई हूं जिससे आपका वेट लॉज बहुत ही आसानी से होगा इसे दिन में दो से तीन बार लीजिए यह आपके मेटाबॉलिजम को हाई रखेगा और आपको वेट रिडूस करने में बहु प्लीज गाईस इसे जरूर बनाईये पिए इसकी रेसिपी यह है गाईस हम ग्रींटी बनाने के लिए अध्रक किसा हुआ एक इंच कुछ तोसी के पत्ते आधा नीमू और आधा चम्मच से थोड़ा सा कम दालचीनी पाउडर और एक चम्मच से थोड़ी सी कम या एक चम्म करें और साथ में एक ग्लास पनी डास भरेंके सीजी आधान करतीं मेरें एक बर्तन दैंगे और अभी इस पानी को हम बैउटें आना देंगे जब आत्छी तरीके से क्यों ल। कि जाएगा या हल्का गुण गुण जाएगा तब हम इसमें हमारी यह सारे सामान उस पानी में डालेंगे देखे गाइस हमारा पानी हल्का गरम हो चुका है और अब हम इसमें हमारे सब्सक्राइब कीसा हुआ एक इंच कुछ तुलसी के पत्ते और हमारा यह दालचिनी पावडर अब इसे अच्छे तरीके से तरीके से बोईल हो जाएगा और सारे सारी चीजी इसमें अच्छे तरीके से मिक्स हो जाएगी याने उसका पूरा रस निकल जाएगा उस पानी में उसके बाद हम गेस को आफ करके उसमें फिर ग्रिंटी डालेंगे देखे गाइस अच्छे तरीके से हमारा पानी उबलने जब तो अगर दालते हैं तो इसके बहुत सारे बैनेफित खतम हो जाते हैं इसलिए हल्का ठंड़ा हमारी यह ग्रेंटी की पत्तियों को दाले और उसके बाद दो मिनट के लिए इसे ढख के रख दे उसके बाद दो मिनट बाद फिर हमीने कम कप मे निकालेंगे तो देखे गाईस हमारे ग्रीन टी की पत्तिया भी उसमें अच्छे तरीके से मैं सोचू कि अब हम इसे अपने कब में निकालेंगे गाईस मैं लोज वाली ग्रीन टी की पत्तियों को ले ती पैक वाली नहीं लेती हूं जो कि इसके benefit बहुत है तो देखें guys हमारी ग्रेंटी बनके तयार है guys कई लोग चाय पीते हैं लेकिन चाय हमारे सरीर के लिए healthy नहीं होती है बहुत ही नुकसान करती है इसलिए guys कोसिस करें कि ज्यादा से ज्यादा ग्रेंटी क्योंकि ग्रेंटी में ऐसे बहुत सारे चीजे होती है जो हमारे सरीर को फायदा करती है और healthy बनाके रखती है इसमें guys अगर आप नीम्बू यह चोड़ना चाहिए तो स्वाथ के लिए नेचोड भी सकते हैं और इसके benefit भी बहुत सारे है इसमें नीमबू दाल के पीने से इसके benefit ब्लम हो जाते है इस लिए को्सिस करें किसमें नीम्मब्ल निचोड़ के ही आदा नीम नीचोड़ के ही पीए इसके benefit आपको दो गुना मिलेंगे गाइस हमारे green tea ready है पीने के लिए गाइस ट्राइजरू करिए वेट लॉस में इसके बहुत सारे benefit है आप इसे खाना खाने के एक घंटे बाद भी ले सकते हैं और खाना खाने के एक घंटे पहले भी ले सकते हैं वैसे खाना खाने के एक घंटे तक हमें पानी नहीं पीना चाहिए एक घंटे बाद ही पानी पीना चाहिए तह पानी पीए औ और कुछ दिर बाद अपने ग्रेंटीपी है इससे जरूर बेनेफिक मिलेगा आपको आपको फंक यू सो मच प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें